Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. Sir, अब मई 23 डन डना डन डन हो चुका है, अब बारी है नवंबर 23 एंड ऑनवर्ड्स वालों के लिए। तो मैं आपको भूला नहीं हूं, ठीक है, मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं शानदार live guidance batch. CA final FR के लिए Live Guidance Batch आपके लिए तरोताजा तरीके से तैयार करके लाए हो भाई साहब, which are going to start from first of June. Sir ये Live Guidance बेसिकली है क्या कंसेप्ट, तो मैं आपको बताऊंगा पूरा डिटेल में, बट उसके लिए वीडियो प्लीज पूरा एंड तक देखना, ठीक है। उसके अलावा वीडियो देखने के पहले सब्सक्राइब किए बिना वीडियो नहीं देख रहे हो ना, हाँ ऐसा करना मत, पाप लगता है, तो सब्सक्राइब करके वीडियो देखना, पसंद है तो लाइक भी जरूर करना, ठीक है। अब शांति से सुनना, पूरा वीडियो एंड तक देखना, आपको सारी क्लैरिटी देता हूं। What is this live guidance batch? It is nothing but recorded lectures with the with the discipline of live lectures. मतलब रिकॉर्डेड में क्या होता है, कन्वीनियंस है आपके पास, लेकिन प्रॉब्लम ये कन्वीनियंस होती है तो अपने डिसिप्लिन नहीं होता है। तो वो डिसिप्लिन मेंटेन कैसे करना है उसके लिए मैं आपकी हेल्प करूंगा। तो basically it is nothing but recorded lectures with the discipline of live lectures, because मैं एवरी वीक कनेक्ट करूंगा आपके साथ और आपको मैं काम पे लगा दूंगा, ठीक है। सर ये कैसे करोगे आप? आपको है ना, मैं बैच चालू करने के पहले एक प्लानर शेयर करूंगा। मैंने एक डेमो जैसे प्लान आपको बता रहा हूं। For example you are enrolling for the exam oriented batch, आप Fast Track लोगे उसके लिए भी प्लानर आपको मिलेगा, ठीक है। तो प्लानर के अंदर, इस प्लानर के अंदर हम टारगेट सेट करेंगे और हम देखेंगे कि एक्चुअल में कितना कंप्लीट हुआ। तो ये एवरी वीकली ट्रैकिंग अपन करेंगे जूम पे आकर, मतलब आपको मैं लाइव कनेक्ट करूंगा। क्या होएगा, आप देखोगे बाकी बच्चे आ रहे, वो टारगेट कंप्लीट करे, आप नहीं कर पा रहे हो, तो एक कंपेरेटिव स्पिरिट भी बिल्ड होएगा, राइट। तो है ना, ये प्लानर को यूज कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको, जब आप एनरोल कर लोगे बैच, तो हम जैसे फर्स्ट जून से हम स्टार्ट करें बैच देखना, तो थर्टी फर्स्ट मई को रात को हम करीबन आधे घंटे के लिए कनेक्ट करेंगे एंड I guide you कि अगर आप Fast Track देख रहे हो तो आपका टारगेट्स क्या होना चाहिए, अगर आप Exam Oriented देख रहे हो तो आपका टारगेट्स क्या होना चाहिए। तो ये सेम प्लानर Fast Track के लिए भी मैंने प्रिपेयर किया हुआ है, जिसको यूज करना। और ये प्लानर आपको कैसे मिलेगा, when you enroll for the batch, Google Drive पे आपको प्लानर मिल जाएगा। और इसको यूज कैसे करना है वो जैसे मैंने कहा थर्टी फर्स्ट मई को हम कनेक्ट करेंगे, तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको बता दूंगा, चिंता मत करना। You will be added as soon as you enroll. आपको जो मेल वगैरह आएगा उसमें आपको एक टेलीग्राम लिंक भी आएगा, you will be added to a separate exclusive Telegram link जो सिर्फ आपके लिए होगा। और उसमें मैं आपको लिंक वगैरह दे दूंगा कि थर्टी फर्स्ट मई को जब हम जूम कनेक्ट करेंगे तो उसमें आपको प्लानर यूज कैसे करना है, टारगेट्स कैसे सेट करने हैं, ठीक है। Is this clear to everyone? Yes. अगर कुछ भी डाउट रह जाता है you can use the comment section, चिंता मत करना, ठीक है। उसके अलावा सर हम स्टार्ट भले फर्स्ट जून से कर रहे हैं, लेकिन मेरा एक रिक्वेस्ट है आपसे, फर्स्ट जून से स्टार्ट करना है तो please don't wait for thirty first May to order, क्योंकि ऑर्डर प्रोसेस होने में ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट आवर्स लगता है, तो आप पहले ऑर्डर करके रखना ताकि आपके पास हार्ड कॉपी वगैरह भी आ जाए। तो at least order five to six prior days, मतलब जितना जल्दी करोगे उतना बेटर है। किताब वगैरह आ जाएगी थर्टी फर्स्ट मई को, आपको आराम से वो टेलीग्राम लिंक वगैरह भी उसके बहुत पहले मिल जाएगा, ताकि आप टेलीग्राम ग्रुप पर एडवांस में ज्वाइन हो जाओगे। फिर आपको जूम लिंक भी समय से मिल जाएगी, तो आप थर्टी फर्स्ट मई को रात को कनेक्ट कर पाओगे। तो प्लीज प्रायरली बाय कर लेना इसको, ठीक है। अच्छा सर, अब नवंबर ट्वेंटी थ्री ऑनवर्ड्स के लिए आपके पास दो बैच है, एक है Exam Oriented Batch और एक है Fast Track batch. Sir दोनों में फर्क क्या है, थोड़ा सा डिटेल आपको फर्क जानना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वो डाल दूंगा, उसमें डिटेल मैंने बताया दोनों में क्या फर्क है, बट थोड़ा समरी वाइज बताता हूं दोनों में फर्क क्या है।
मेन फर्क है ड्यूरेशन का, इसका ड्यूरेशन है 200 आवर्स, इसका ड्यूरेशन है 150 आवर्स। अब काफी बच्चे बोलते हैं सर हमको तो रेगुलर बैच चाहिए। देखो नवंबर 23 के लिए this is more like a regular batch. तो अगर नवंबर 23 वाले हो, आपके पास समय ज्यादा है, आप एफआर पहली बार पढ़ रहे हो and you have time to allot to FR, तो उस केस में you can go for this in depth course. Exam oriented batch is nothing but a regular batch for November 23, बराबर। अच्छा, अगर आपके पास समय का कंस्ट्रेंट है, सपोज कभी-कभी ऐसा होता है आपने ना एफआर पढ़ रखा है लेकिन 2 साल पहले पढ़ रखा है, कुछ याद नहीं आ रहा है, या फिर टाइम का थोड़ा सा कंस्ट्रेंट चल रहा है आपके पास कि यार 2 ग्रुप देना है मुझे नवंबर 23 में, टाइम कंस्ट्रेंट है, है ना, तो उस केस में you can go for the fast track batch. दोनों में अगर आप एफआर पहली बार पढ़ रहे हो आपको सब कुछ समझ में आएगा, कवरेज 100% दोनों के अंदर है। लेकिन ये होता ना कि हम, अ, एग्जाम ओरिएंटेड में थोड़ी सी स्पीड स्लो रख सकते हैं, थोड़े हर चैप्टर में एक आध दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो इसलिए वो एक्स्ट्रा 50 आवर्स, ठीक है। डिटेल्ड अगर आपको डिफरेंस जानना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा। Is this clear to everyone? अच्छा, उसके अलावा मैं एक और डाउट क्लियर कर दूं, अगर आप वेबसाइट पे जाओगे तो मेरा एक रेगुलर बैच भी दिखेगा आपको। That regular batch should be enrolled for students who have their attempts in May 24 and onwards, ठीक है। देखो मई 24 वाले ये भी ले सकते, जो भी न्यू सिलेबस में चेंजेस रहेंगे that will be provided, but अगर आपका अटेम्प्ट नवंबर 23 में तो please don't go for that regular batch, है ना। तो उस केस में आप या तो एग्जाम ओरिएंटेड लो या फिर फास्ट ट्रैक लो। अगर आपका अटेम्प्ट मई 24 एंड ऑनवर्ड्स है तो आप तीनों में से कोई भी बैच सिलेक्ट कर लो, जो भी चेंजेस आपको मिल जाएंगे, चिंता मत करना। I hope this is clear to everyone, ठीक है। अच्छा, ये आपको बेसिक फर्क समझा, Live Guidance कैसे होएगा वो समझा। अब फटाफट से आपको बता दूं थोड़ा सा और डिटेल बारे में। देखो जैसे अपन Live Guidance batch लॉन्च करने वाले हैं फॉर नवंबर 23 ऑनवर्ड्स, है ना। It is nothing but convenience of recorded with discipline of live. Batch start होएगा फर्स्ट जून से, ठीक है। आप चाहो तो पहले ऑर्डर करके पहले भी शुरू कर सकते हो, फिर थर्टी फर्स्ट में को कनेक्ट कर लेना जस्ट एक ब्रीफ आइडिया लेने के लिए। You can start prior also, but yes first June हम एक डेट रखते हैं जहां अगर होता है ना कि एक नई शुरुआत करना चाहे तो वैसा आप कर सकते हो। उसके अलावा इंग्रीडियंट्स मेन क्या है इस बैच के, these are the latest recorded lectures. 2023 में ये लेक्चर्स रिकॉर्ड हुए हैं, बराबर एकदम लेटेस्ट है, with 100% conceptual clarity and question solving. Question solving भी इसके अंदर होती है। सर फास्ट में भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे? हाँ, फास्ट के अंदर भी क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, राइट। तो दोनों के अंदर क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, आपको जो सूट करता है आप ले सकते हो, ठीक है। देखो मई 23 के पेपर के बाद एक चीज तो जरूरी होगी कि ये क्लियर होना बहुत जरूरी है। आप ये क्वेश्चन कितने भी सॉल्व करो, लेकिन एग्जाम में जब नया क्वेश्चन आएगा तो इसकी क्लैरिटी बहुत जरूरी है, राइट। तो कंसेप्चुअली पढ़ना बहुत क्रिटिकल है, वो अपन करते ही है। उसके अलावा अपन लाइव जूम सेशन रखेंगे for live guidance, discussion progress, doubt solving कुछ रहेगा तो उसमें भी आपको मैं हेल्प कर दूंगा, राइट। उसके अलावा यहाँ रिकॉर्ड में फायदा क्या होता है कि आपका ऑप्शन है दो के स्पीड में देखने का। अभी काफी लोग होता है सर दो के स्पीड में देखे तो भी टाइम उतना ही लगता है, लेकिन एटलीस्ट दो के स्पीड में देखोगे तो तीन घंटे का लेक्चर तीन घंटे में हो जाएगा ना। मतलब वो ऑप्शन आपका दो के स्पीड पे देखो, 1.5 पे देखो, 1.25 पे देखो, यू हैव ऑप्शन रिकॉर्डेड के अंदर, है ना। उसके अलावा chapter wise and full syllabus test भी उसके अंदर अवेलेबल है। जब आपको गूगल ड्राइव की लिंक आएगी आप फोल्डर चेक करोगे, टेस्ट सीरीज का एक फोल्डर होगा उसके अंदर, राइट। उसके अंदर इवैल्यूएशन Videos भी है। कभी-कभी बच्चे बोलते हैं कि सर मार्किंग स्कीम नहीं समझ आती हमको, तो जो आप टेस्ट लिखोगे ना उसके उस हर टेस्ट के ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है जहां आपको गाइडेंस मिलेगी कि यार इस पेपर में मार्किंग सिस्टम कैसा होना चाहिए। जो मैंने आपको टेस्ट दिया इस क्वेश्चन को अगर आपने सॉल्व किया है तो हर स्टेप के कितने कितने मार्क्स आपको मिलने चाहिए, राइट। जैसे आप वो एनरोल करोगे आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। गूगल ड्राइव के अंदर हर एक का फोल्डर बना हुआ है, ठीक है। रिविजन वीडियो आपको पता है, रिविजन वीडियो आपको मिला है, मैराथन वगैरह जो कंडक्ट किया था उसका भी आपको एक्सेस मिल जाएगा, राइट। उसके अलावा you will be added to a exclusive Telegram channel group. सुनना, टेलीग्राम के दो ग्रुप आपको मिलेंगे, एक रहेगा डाउट सॉल्विंग ग्रुप, ठीक है, जिसमें बाकी बच्चे भी थे वो भी रहेंगे, और एक रहेगा <coughs> Live Guidance ग्रुप, है ना, जिसके अंदर जो मैं जूम सेशन कंडक्ट करूंगा उसका लिंक वगैरह आएगा, राइट। तो doubt solving will be open group जहां आप डाउट्स वगैरह पूछ सकते हो मेरे से। आपको मेरा पर्सनल नंबर भी मैंने शेयर किया बैच के अंदर, और मेरा पर्सनल टेलीग्राम आईडी भी आपको मिल जाएगा बैच के अंदर ही, राइट। उसके अलावा Live Guidance ग्रुप में भी आपको एक एनरोल करेंगे, दोनों का लिंक आपको मिलेगा, चिंता मत करना। अच्छा, अभी ये सुनते काफी बच्चे बोलेंगे सर हमने तो जस्ट अभी आपका बैच लिया है तीन चार दिन पहले, महीने भर पहले, हमको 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 भी चाहिए सर। अरे चिंता मत करो, तुमको भी लिंक भेज दूंगा Live Guidance का, ताकि आप भी वो ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो और आपको भी जूम वगैरह मीटिंग्स का सब एक्सेस मिलेगा। जिसने ले लिया उसको चिंता करने की जरूरत नहीं है, उसको तो ये सब मिलेगा ही मिलेगा। जो लेने वाले उनके लिए भी कह रहा आपको भी मिलेगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बाई चांस आपको लिंक वगैरह नहीं है, आप मुझे मैसेज कर दो बिंदास, कोई टेंशन करने वाली बात नहीं, मैं आपको करवा दूंगा आपके लिए, ठीक है। चलो, उसके अलावा हार्ड कॉपी ऑफ बुक्स मिलेगी, चिंता करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, काफी बच्चे बोलेंगे सर हार्ड कॉपी हमारे पास पहले से पड़ी है आपकी, तो फिर तो विदाउट हार्ड कॉपी बाय करने का भी ऑप्शन है, वहां भी आपके थोड़े पैसे सेव हो जाएंगे। Is this clear to everyone? I hope I am communicating very clearly to you guys, ठीक है। अच्छा, अगर मुझे रीच आउट करना है, ये मेरा टेलीग्राम आईडी, आप मुझे मैसेज कर सकते हो। एफआर में टारगेट 80 प्लस नहीं किया तो भाई जिंदगी में क्या किया, ठीक है। अच्छा सर इतना सब तो कह दिया, अब ये बताओ फटाफट से एनरोल कैसे करेंगे। चलो ठीक है, तो आप जाओगे BB Virtuals dot com की वेबसाइट पे जाओगे आप, ठीक है। इधर आप जाओगे वीडियो लेक्चर्स के ऊपर, ओके। जैसे ही आप गए वीडियो लेक्चर्स के ऊपर, मैं भी चले जाऊँ वीडियो लेक्चर्स के ऊपर, चला गया वीडियो लेक्चर्स के ऊपर, अरे चल भाई, हाँ, तो ये अब हमको ले जाएगा फटाफट से हमारे वीडियो लेक्चर्स में। आप जाओगे ca final के अंदर, ठीक है। यहाँ आपको दिखेगा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, यहाँ क्लिक करोगे, देखो मेरे तीन बैचेस आ गए, Fast Track बैच आ गया, राइट, Exam Oriented बैच आ गया, है ना। उसके अलावा हमारा रेगुलर बैच, जैसे मैंने कहा जिसका आप अटेम्प्ट नए सिलेबस में उनके लिए एप्लीकेबल है। मेनली अगर आपका अटेम्प्ट नवंबर 23 एंड ऑनवर्ड्स है तो आप ये दोनों में से कोई सिलेक्ट कर लेना, ठीक है, ध्यान रखना। चलो, तो उसके अलावा you can also go for the combos, F R audit, F R audit law, F R D T, जो भी आपको जरूरत लगता है आप कॉम्बो के लिए भी जा सकते हो, चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां से आप बाय करोगे, फटाफट से ऑर्डर प्रोसेस हो जाएगा। 24 से 48 आवर्स लगता है प्रोसेस होने में और 4 से 5 दिन लगता है बुक्स के डिलीवर होने में। तो जितना प्रायर आप ऑर्डर करोगे उतना आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। उसके अलावा अगर मैंने कुछ पॉइंट मिस आउट कर दिया इस वीडियो के अंदर तो आप कमेंट सेक्शन आप ही का आप यूज कर सकते हो। मैं ये जो बाय करने के लिंक है वो सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, ठीक है। तो I hope this video is helpful for you. And एक चीज आपको कहूंगा, नवंबर 23 वालों please don't delay your preparation, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं मेरे से पढ़ो, आपको जिससे पढ़ना आप उनसे पढ़ो, ठीक है, but please don't delay your preparation. आपको नीड लगती है एफआर के बैच की आप लो, आपको लगता है कि नहीं आपका पहले क्या आपको रिवाइज करना, आप रिवाइज करो, बट प्लीज स्टार्ट, ठीक है। जो गलती हम हर अटेम्प्ट में करते हैं कि we start late, फिर टाइम कम बचता है, फिर रिवीजन को टाइम नहीं मिलता है, फिर मॉक टेस्ट नहीं दे पाते, फिर एग्जाम में जाके हमको लगता है कि यार थोड़ा सा प्रैक्टिस और कर लेते तो बात बन जाती, तो वो कंडीशन मत आने दो अपने ऊपर। Please start as early as possible. जिन्होंने भी ऐसे ही बच्चे होंगे जिन्होंने भी मई मई 23 दिया रहेगा एक ग्रुप के लिए, अब नवंबर 23 देने वाले सेकंड ग्रुप के लिए, राइट, या जो भी एक ग्रुप पेंडिंग है वो। तो मैं ऐसा मानता हूं कि अभी 2-3 दिन का ब्रेक आपने मना लिया, चाहिए तो एक, एक और दिन का ब्रेक और मना लो, बट स्टार्ट।
स्टार्ट कर दो, ठीक है। अच्छा, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने अभी एग्जाम दिया लेकिन पता है, पत, अंदर से पता होता है कि क्या होने वाला है। देखो एक तो होता डाइसी है कि हो भी सकते पास, नहीं भी हो सकते। कुछ लोगों को पता है कि मेरा रिजल्ट नेगेटिव आएगा, तो अगर आपको पता है ना रिजल्ट नेगेटिव है तो मेहनत करना शुरू कर दो और जो गलतियां आइडेंटिफाई आप पिछले बार की करो उस पर आप वर्क करना शुरू करो कि पिछले बार टाइम कम दिया था, पिछले बार राइटिंग प्रैक्टिस कम की थी, पिछले बार कंसेप्ट क्लैरिटी नहीं थी, तो वो सब पे वर्क करना शुरू करो, ठीक है। Don't wait for anything to happen, पहले से ही हम अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो हमारा शानदार तरीके से हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। और चिंता मत करो, तुम्हारे साथ भाई बना रहेगा तुम्हारे एग्जाम तक, ठीक है। चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो I hope you will work hard, और कुछ भी रहा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दो, ठीक है। तो thank you so much everyone, video पसंद आ लाइक जरूर करना, और अगर आपने ऑलरेडी बैच ले रखा था तो आप अपने दोस्तों को जरूर रिकमेंड कर सकते हो, ठीक है। तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.